Namaskar friend, swagat है आप सबका YouTube channel technical Mandla में। आज मैं आपको बताऊंगा दोस्तों, अगर आपके mobile ka touch kaam nahi kar raha hai तो उसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं, अपने से खुद ठीक कर सकते हैं दोस्तों। वो कैसे करेंगे चलिए बताता हूँ वीडियो पर। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी हर वीडियो आप तक पहुँच सके। तो सबसे पहले आपको दोस्तों एक ऐप की ज़रूरत पड़ेगी, सिर्फ दो एम बी का ऐप है, उसे हम प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेंगे दोस्तों। तो चलिए मैं उस ऐप को डाउनलोड कर लेता हूँ। तो प्ले स्टोर ओपन करना है दोस्तों सब, सबसे पहले। तो चलिए मैं प्ले स्टोर ओपन करता हूँ। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर सर्च करना है टच स्क्रीन रिपेयर। लिख के दिखा देता हूँ आपको दोस्तों, T O U C H touch S C R double E N screen repair R E P A I R repair करके हमें सर्च कर देना है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों ये वाला ऐप है, आप अच्छे से देख लीजिए इसका लोगो। ये देखो दोस्तों, ये रहा लोगो, आप देख सकते हैं। इसको अब हम इंस्टॉल कर लेते हैं। चलिए मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ इसको, उसके आगे प्रोसेस बताता हूँ फिर। तो चलिए मैं इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो ये इंस्टॉल हो रहा है दोस्तों, एक सेकंड, एक सेकंड वेट कर लेते हैं। वेट करने के बाद दोस्तों कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा, दिखा देता हूँ मैं। ये डाउनलोड हो चुका है दोस्तों। अब चलिए इसको मैं ओपन करता हूँ और आगे का प्रोसेस बताता हूँ। तो चलिए ओपन कर रहा हूँ मैं दोस्तों। उसके बाद आपको क्या करना है वो भी बता देता हूँ। तो कुछ इस तरह से ओपन होगा। तो यहाँ पर हमें ओके करना है दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हैं आप, यहाँ पर ओके लिखा है, ये इस पर हमें क्लिक करना है। तो चलिए इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ ओके। उसके बाद दोस्तों कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे में देख रहे हैं स्टार्ट लिखा है ना, यहाँ पर स्टार्ट, इस पर आपको क्लिक करना है। तो चलिए इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ, स्टार्ट पे यहाँ पर क्लिक कर देना है दोस्तों। उसके बाद ओके कर देना है यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर टैप करना है, ठीक है। ये टैप लिखा है दोस्तों, यहाँ पर इन चारों खाने में हमें टैप करना है दोस्तों एक एक करके। वो कैसे करना है, चलिए फर्स्ट बार कुछ इस तरह से होगा दोस्तों। फर्स्ट बार का दिखा देता हूँ आपको, जितने बार करने को मांगे तो आप उतने बार करिए। फिर सेकंड में भी करना है ऐसे ही, तो सेकंड में भी हो रहा है दोस्तों। ये देखो दोस्तों सेकंड में भी हो गया। थर्ड में करना है, आप थर्ड में क्लिक करना है। जहाँ पर ग्रीन कलर का आ जाता है दोस्तों उस पर हमें टैप करना है। तो चलिए एक बार इस पर टैप कर देते हैं। अब ये हो रहा है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा, देख सकते हैं आप। ऐसे करके फिर से एक बार और करना है दोस्तों। तो चलिए मैं जल्दी जल्दी कर लेता हूँ एक बार और। तो यहाँ पर कर लेता हूँ जल्दी जल्दी दोस्तों। अब ये लास्ट है दोस्तों, इसके बाद एक बार और करना होगा हमें। चलिए हमें तीन बार तक ऐसे ही करना है दोस्तों। आपका जो भी एरिया touch kaam nahi kar raha hai दोस्तों वो करने लगेगा फिर। तो चलिए वेट कर लेना है हमें। अब फिर से हमें एक बार और करना है। तो जल्दी जल्दी एक बार और कर लेता हूँ मैं। चलिए अब ये तीन बार मैं कर चुका हूँ दोस्तों, तीन बार तक करना है आपको। ये लास्ट दिखा देता हूँ मैं करके, अब तीन बार तक करना होता है हमें। उसके बाद दोस्तों कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा, कुछ ऐसा इंटरफेस दोस्तों आप देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हमें कुछ नहीं करना है, आपको यहीं पर कैलकुलेटिंग होने देना है। जो भी प्रक्रिया है वो चालू है यहाँ पर। आगे बता देता हूँ आपको क्या करना होगा। कुछ ऐसा इंटरफेस होगा दोस्तों, ये फ्री वाला ऐप है दोस्तों। तो यहाँ पर आपको ऐड देखने को मिलेगा, तो उसे हम क्लोज कर देंगे। चलिए क्लोज कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर भी हमें क्लोज कर देना है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों ये हो चुका है, आपको अब इसके बाद कुछ नहीं करना है दोस्तों। आपका जो भी एरिया touch kaam nahi kar raha था वो अब करने लगेगा दोस्तों। इस तरह से आप कुछ अपने टच को ठीक कर सकते हैं दोस्तों। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट पर ज़रूर बताएं और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय।